गुड मॉर्निंग बेटा, चलिए अब हम अपना हिंदी विशे शुरू करते हैं, जैसा कि आपको पता है कि हम हिंदी में पार्ट नमबर तीन समझदार अजे की रवीजन कर रहे हैं, इस पार्ट की बेटा, रवीजन में हम इस पार्ट की रीडिंग भी कर चुके हैं, आपन इस पार्ट की रीडिंग की थी, तो आपको पता होगा कि इसमें श्रीर के चार अंगों के नाम आये थे, कौन-कौन से थे वो नाम, हाथ, नाक, कान और बाल, ठीक है, ये चार श्रीर के अंगों के नाम हमने इस पार्ट में पढ़े थे, आज हम इनी श्रीर के अंगों के न पर देखिए बिटा, सबसे पहले आप हिंदी की कॉपी के उपर आज की डेट लिखेंगे, उसके बाद हैडिंग लिखेंगे, पार्ट नमबर तीन, नेक्स्ट हैडिंग होगा आपका शरीर के अंगों के नाम, ये दो हैडिंग आप लिखेंगे, उसके बाद देखिए बिट से सबंदित शीर के अंगों के नाम तो देखिए नमबर एक पलक पलक क्या होती है बटा जो हमारी आंग के ऊपर होती है उसको हम बोलते हैं पलक तो पहला नाम क्या हो गया पलक दूसरा देखिए न य न न नयन नयन कहते हैं बटा आंग को तो यह हो गया हमारा शीर का दूसर आगे देखिए चर न चरन कहते हैं बेटा पैर को ओके आगे देखिए नमबर चार गर दन गर्दन हो ती अपके मुंग के नीचे होती है उसका हम ब warfare गर् तो यह जो बिटा चार हमने किये हैं इनमें कौंट सी मत्रा है इनमें मत्रा है जो की मत्रा होती उसका कोई कोई भी चिन नहीं होता कोई भी साइन नहीं होता ठीक है तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इन शब्दों में कोई किसी भी मात्रा का कोई चिन नहीं है तो यह जो शब्द हैं वो किस मात्रा से सबंदित हैं यह हैं अ मात्रा से सबंदित अब हम आगे देखेंगे च्रीप के अंकों के नाम जो कि आ मात्रा से सबंदित हैं, ओके, देखें, नमबर पांच, हा, थ, अब इसमें देखें, बटा, ह के साथ, आ की मात्रा लगी हुई है, तो आपको पता है, कि आ की मात्रा की होती है, जब अक्षर के साथ जुड़ जाती तो साथ में उसकी साउंड भी नेक्स्ट है, कान, कान, अगला शब्वद है, गाल, गाल, नेक्स्ट है, बाल, बाल, उसके बा steeds विजए मांठा जानए, अंक्षर के यह हैं, नमबर पांच से लेके नमबर दस तक है, यह जो शीर के अंगों की नाम है, यह हैं आपकी आ मात्रा से सवंदित हैं, ओके, तो आज बिटा आपका काम है कि आप ये दस श्रीर के अंगों के नाम सुन्दर सुन्दर राइटिंग में अपनी हिंदी की नोड़ बुक के उपर लिखेंगे और फिर आपने इन दसो नामों को क्या करना आपने यार करना है और फिर किसी रफ कॉपी के उपर आपने इनको लिख कर भी देखना इनका अभ्यास करना है ताकि आपको ये लिखने आ जाएं ओकी बिटा तो आज का आपका इतना ही काम है धन्यवाद